हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पे। दोस्तों, indianrailways के ट्रेन्स में 2nd AC के कोचेज़ होते हैं। इन कोचेज़ में यात्रा करना बहुत ही कंफर्टेबल होता है। बहुत सारे पैसेंजर 2nd ac coach में यात्रा करना चाहते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 2nd ac coach में यात्रा करने से पहले किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर हम इन बातों का ध्यान रखेंगे तो यात्रा के दौरान हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहले हम बात करते हैं टिकट बुकिंग के बारे में। दोस्तों, अगर आपको 2nd ac coach में यात्रा करनी हो तो आपके पास कंफर्म टिकट होना चाहिए। आप कंफर्म टिकट के साथ ही 2nd ac coach में अच्छे से यात्रा कर सकते हैं। अगर आपका जर्नी प्री प्लान है तो आप एडवांस में ही इसका टिकट बुक कर सकते हैं। आप जितना जल्दी टिकट बुक करेंगे उतना चांसेस रहता है कि आपको कंफर्म टिकट मिल जाता है। आप इसका टिकट ऑनलाइन irctc की वेबसाइट, irctc का मोबाइल ऐप या फिर स्टेशन पर टिकट विंडो काउंटर पर जाकर बुक कर सकते हैं। अगर आप जनरल कैटेगरी में टिकट बुक करते हैं तो इसका टाइमिंग है सुबह में 8 बजे, और वहीं पे अगर आपको अर्जेंट में जाना है तो आप तत्काल टिकट बुक कर सकते हैं। तत्काल बुकिंग का टाइमिंग है सुबह में 10 बजे। तत्काल कोटा से आप सुबह में 10 बजे एसी क्लास का टिकट बुक कर सकते हैं, परंतु तत्काल में कंफर्म 2nd AC का टिकट मिलना बहुत ही मुश्किल होता है। इसके लिए आप नौ बज के पचपन मिनट पे ही अपने irctc आईडी पे लॉगिन करके बैठें और जैसे ही 10 बजेगा वैसे ही आप अपना बुकिंग करना स्टार्ट कर दें, तो यहाँ पे चांसेस होगा कि आपको कंफर्म टिकट मिल सकता है। अब आपको बताते हैं दोस्तों सीट कॉम्पोजिशन के बारे में। 2nd AC का जो सीट कॉम्पोजिशन होता है, एक cabin में टोटल 4 सीट्स रहता है, लोअर अपर, उसके ऑपोजिट लोअर अपर, और साइड में 2 सीट रहता है, साइड लोअर और साइड अपर। और इसमें आपको बुक्स और न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए रीडिंग लाइट्स रहते हैं, मोबाइल और लैपटॉप चार्ज करने के लिए चार्जिंग पॉइंट रहता है, एक मिरर भी दिया गया रहता है। अपर बर्थ पे और साइड अपर बर्थ पे चढ़ने के लिए आपको सीढ़ी दिया गया रहता है। आप देख सकते हैं इस वीडियो में, इस पे चढ़ के आप अपने अपर और साइड अपर बर्थ पे जा सकते हैं। 2nd ac coach में खास बात ये रहती है कि आपके cabin में कर्टन्स लगाए गए रहते हैं, और अगर आपका सीट साइड लोअर और साइड अपर में भी है तो वहाँ पे भी कर्टन्स लगाए गए रहते हैं, और विंडोज़ पे भी कर्टन्स रहते हैं। तो यात्रा के दौरान आप कर्टन्स लगा के यात्रा कर सकते हैं, जिससे कि आपको कोई भी डिस्टर्ब करने वाला नहीं होगा। 2nd ac coach में आप कंफर्म टिकट के साथ ही यात्रा कर सकते हैं। अगर आपके पास वेटिंग टिकट है तो आप 2nd ac coach में यात्रा नहीं कर सकते। आपने देखा होगा जिन पैसेंजर के पास वेटिंग टिकट रहता है काउंटर वाला, तो वो sleeper class में यात्रा कर लेते हैं, परंतु जिनके पास 2nd AC का वेटिंग टिकट है तो वो 2nd ac coach में यात्रा नहीं कर सकते। तो इस बात का आप दोस्तों ध्यान रखिएगा। दोस्तों, यहाँ पे पैसेंजर्स का एक सवाल रहता है कि उनके पास आरएसी ticket है तो क्या वो आरएसी ticket से 2nd ac coach में यात्रा कर सकते हैं?
तो इसका जवाब है जी हाँ, बिल्कुल। आपके पास अगर आरएसी टिकट है तो आप आरएसी टिकट से यात्रा कर सकते हैं। जिन पैसेंजर्स के पास आरएसी टिकट है उनको आधी सीट मिलती है, जो कि साइड लोअर का बर्थ रहता है वो ज़्यादातर आरएसी पैसेंजर्स को अलॉट किया जाता है। एक सीट पे वहाँ पे दो पैसेंजर्स शेयर करके travel करते हैं। यहाँ पे आरएसी पैसेंजर्स को एक दिक्कत का सामना करना पड़ता है कि पूरा किराया देने के बावजूद उन्हें अपना सीट दूसरे यात्री के साथ शेयर करके travel करना पड़ता है। दोस्तों, आप जब भी ट्रेन में travel करें तो टिकट के साथ आप अपना एक वैलिड आईडी प्रूफ भी कैरी करें, क्योंकि यात्रा के दौरान टीटीई आईडी प्रूफ मांग सकते हैं, तो आपको शो करना पड़ेगा। अगर आपके पास आईडी प्रूफ नहीं होगा तो टीटीई आपको विदाउट टिकट कंसिडर कर सकते हैं। तो आप जब भी ट्रेन से travel करें तो अपना एक आईडी प्रूफ कैरी ज़रूर करें। दोस्तों, 2nd ac coach में यात्रा करने के दौरान आपको लिनन सर्विसेज मिलती है, जैसे कि कंबल, चादर, बेडशीट और तकिया। आप जो लोअर सीट रहता है उसके नीचे आप अपना लगेज रख सकते हैं यात्रा के दौरान। और साइड लोअर का अगर सीट आपको या साइड अपर का सीट मिलता है तो साइड लोअर सीट के नीचे भी आप अपना लगेज रख के यात्रा कर सकते हैं। दोस्तों, 2nd ac coach में travel करने का एक फ़ायदा ये होता है कि इन कोचेज़ में भीड़ नहीं होती है, जैसा कि आपने sleeper class या फिर 3rd AC coaches में देखा होगा। इन कोचेज़ में आज के टाइम पे भीड़ बढ़ चुकी है, परंतु 2nd ac coach में भीड़ नहीं रहती है, क्योंकि एक वेटिंग वाले पैसेंजर इसमें travel नहीं कर सकते हैं और लोकल पैसेंजर्स भी इसमें नहीं आ सकते हैं। दोस्तों, जब भी आप ऑनलाइन टिकट बुक करते हैं तो उस टाइम पे अगर आपका टिकट वेटिंग रहता है और चार्ट बनने के बाद भी वो टिकट कंफर्म नहीं होता है तो आपका टिकट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता है। कई बार ऐसा देखा गया है कि जिनके पास ऑनलाइन टिकट रहता है वो कंफर्म नहीं होता है तो भी उस टिकट के साथ ट्रेन से यात्रा करते हैं और यहाँ पे टीटीई जब भी उन्हें पकड़ते हैं तो उनके ऊपर विदाउट टिकट का फ़ाइन लगाया जाता है। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, अगर आपका टिकट कंफर्म नहीं होता है तो आप ट्रेन से यात्रा नहीं कर सकते हैं, ऑनलाइन लिया हुआ टिकट और वो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता है। अगर वो वेटिंग टिकट आरएसी में आता है तो आप ज़रूर आरएसी टिकट पे ट्रेन से यात्रा कर सकते हैं। और वही टिकट अगर आपने काउंटर से लिया हो और वो वेटिंग में है, चार्ट बनने के बाद भी वो वेटिंग में रहता है, तो आप ट्रेन से यात्रा तो कर सकते हैं, परंतु आप 2nd ac coach में यात्रा नहीं कर सकते हैं। उस, वहाँ पे आपको टीटीई sleeper class या फिर जनरल क्लास में भेज सकते हैं। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। दोस्तों, अगर आपके पास काउंटर वाला वेटिंग टिकट है और आपको यात्रा करनी है 2nd ac coach में तो एक तरीके से आप कर सकते हैं। आप 2nd ac coach में जाके देख सकते हैं, अगर वहाँ पे कोई सीट खाली रहता है और आप टीटी से पूछ सकते हैं कि सर यहाँ पे ये सीट खाली है, इस सीट पे पैसेंजर कोई आने वाला है या नहीं आने वाला है। तो कई बार ऐसा होता है कि कोई कोई पैसेंजर ट्रेन नहीं पकड़ पाते हैं तो वो सीट खाली रहता है। उस स्थिति में टीटी अपना चार्ट देखेंगे और वो दो स्टेशन तक वेट करेंगे। अगर दो स्टेशन तक पैसेंजर नहीं आता है तो वो सीट आपको वो अलॉट कर सकते हैं। तो इस स्थिति में आपके पास काउंटर वाला वेटिंग टिकट होने के बावजूद आप ट्रेन से यात्रा कर सकते हैं 2nd ac coach में। दोस्तों, जब भी आप 2nd ac coach में travel करते हैं तो वहाँ पे कोच अटेंडेंट रहते हैं हर कोच में, वो आपकी हर तरह की सहायता करते हैं। वहीं आपको यात्रा के दौरान लिनन प्रोवाइड करते हैं, कोच की मेंटेनेंस रखते हैं, कोच की साफ़ सफाई का ध्यान रखते हैं। अगर आपको किसी चीज़ की भी परेशानी हो तो आप कोच अटेंडेंट से संपर्क कर सकते हैं या फिर ट्रेन में टीटीई भी मौजूद रहते हैं। दोस्तों, 2nd AC के कोचेस जो हैं मेल और एक्सप्रेस ट्रेन्स में लगाए जाते हैं और सारे प्रीमियम ट्रेन्स हैं, जैसे कि rajdhani express हो गया, Duronto express हो गया, इन ट्रेनों में भी 2nd AC के कोचेस लगाए जाते हैं। दोस्तों, 2nd AC का जो कोच रहता है उसके ऊपर ए वन नंबर लिखा रहता है। इससे ये डिनोट करता है कि ये कोच 2nd AC का। अगर आपके टिकट पे ए वन लिखा है तो आप समझ जाएं कि ये 2nd ac coach है। और वहीं पे कुछ ट्रेनों में एच ए वन जो नंबर लिखा है जिन कोचेस पे, उसमें भी 2nd AC का सीट रहता है। तो आपने अगर 2nd AC का टिकट बुक किया है और आपके टिकट पे एच ए वन लिख के आता है कोच नंबर, तो आप समझ जाएं कि ये एच ए वन में आपका सीट है, जो कि आधा सीट्स जो रहता है उसमें 1st AC का रहता है और आधा सीट्स 2nd AC का रहता है। तो आप इस पे कंफ्यूज मत होइएगा। दोस्तों, जब भी आप ट्रेन में सफ़र करते हैं और ट्रेन में अगर पेंट्री कार की सर्विसेज है तो आप पेंट्री कार से खाना लेके खा सकते हैं। मेन यहाँ पे एक प्रॉब्लम होता है पेंट्री कार में रेट का। आज के टाइम पे पेंट्री कार में ओवर प्राइस खाना दिया जा रहा है। अगर आप खाने का रेट पूछेंगे तो वेज खाने का आजकल बहुत सारे ट्रेनों में वन ट्वेंटी रुपीज़ लिया जा रहा है और नॉन वेज लेते हैं आप उसका वन सिक्सटी रुपीज़ ले रहे हैं। इस पे उन लोग बोलते हैं कि ये स्पेशल खाना है। यहाँ पे irctc का जो रेट है उसके हिसाब से जो स्टैंडर्ड खाना मिलता है वेज खाना एटी रुपीज़ का, और जो चिकन अगर थाली लेते हैं आप उसका प्राइस है वन थर्टी रुपीज़। तो आपको अगर स्टैंडर्ड खाना लेना हो तो कम प्राइस में आप लेके खा सकते हैं। वो आपको पेंट्री स्टाफ नहीं बताएगा, आपको पूछना पड़ेगा कि मुझे स्टैंडर्ड का रेट बताइए और वही खाना प्रोवाइड कीजिए। तो इससे आपके कुछ पैसे भी बचेंगे। अगर आप सिंगल travel कर रहे हैं तो उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, परंतु अगर चार पांच मेंबर के साथ, फैमिली मेम्बर के साथ travel कर रहे हैं तो वहाँ पर अच्छे खासे पैसे आपके बच जाएंगे। दोस्तों, ये थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो कि आपको मालूम होना चाहिए ट्रेन यात्रा करने से पहले। तो दोस्तों, अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करें। अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट में लिखें, हम उसका आंसर देने की भरपूर कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को अब हम यहीं पे समाप्त करते हैं और आपसे मिलते हैं अपने अगले नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।